सेस्ट को प्रमोशन में अरक्षन को लेकर मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है लेकिन अकर जल्द ही कोई समाधान नहीं निकला तो आगामी चुनाफ से पहले अनुसूचित जाती का विरूद मूदी सरकार पर भारी पड़ सकता है इसलिए सरकार ने इसका तोड़ने कालने के लिए प्राइविट सेक्टर में सेस्टी एक्ट के लिए अरक्षन का कार्ट खेला है सरकार ने चार साल में पहली बार प्राइविट सेक्टर की बैठक बुलाई जुसमें सेस्टी पर सोर दिया गया चार साल में मोदी सरकार ने कभी प्राइविट सेक्टर की बैठक नहीं बुलाई यहां तक कि कई मंत्री सवार भी उठाते रहे कि प्राइविट सेक्टर की और कौन देखेगा मगर पियम मोदी ने कोई ध्यान नहीं दिया लेकिन जब सेस्टी समुदाई ने प्रमोशन में आरक्षन को लेकर सरकार के खिलाफ मोचा खोला तो सरकार को अपना बचाफ करने के लिए प्राइविट सेक्टर की याद आ गई एक अंग्रेजी अक्बार के मुताबिक पियम मोदी ने 22 सेतंबर को प्राइविट सेक्टर की पहली बैठक आयोजित की थी जिसमें पूरा जोर स्टी को बठाने पर दिया गया इस बैठक में Department of Industrial Policy and Promotion ने भारते उद्यों को द्वारा Skill Development, Scholarship और S.E.S.G. वर्क के लोगों को दिये रोजकार के बारे में एक प्रेजेंटिशन दी बैठक में शामेर एक अधिकारी का मानना है कि प्राइविट सेक्टर ने अपनी जिम्यदारियों को उस तरह से नहीं निभाया जैसे कि उस्ते उमीद थी इस बैठक में सरकार ने 22,000 ऐसे गाउं के लिए स्तयार की है जोन में S.E.S.G. जनसंख्या काफी ज़ादा है इस सरकार के साथ इस तरह की पहली बैठक 2006 में UPS सरकार के कारेकाल में हुई थी इसके बाद UPS सरकार की साल 2014 तक के कारेकाल में इस सरह की कुल साथ बैठकी आयोचित की गई लेकिन साल 2014 में सत्ता में आने वाली NDA सरकार की यह पहली बैठक है इस बैटर को चुनावी रणीती के तौर पर देखा जा रहा है डिबी लाइव के रिपोर्ट